नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Ohdar farm में। किसान भाई, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मेरा पीछे जो पूरा खेत है किसान भाई, ये आधा एकड़ का खेत है। इसमें पूरा आलू का खेती किया हुआ है। दिसंबर की माह में आलू का खेती करना बहुत अच्छा रहता है, बहुत इसका जो ग्रोथ है, इससे जो मुनाफा होता है बहुत अच्छा रहता है। साथ ही आपको बता दें कि इसका जो रेट होता है वो बहुत अच्छा खासा मिलता है। अभी हमारे साइड में चालीस रुपया के जी चल रहा है। ये थोक के हिसाब से बात करें तो तीस से पैंतीस रुपया या पच्चीस से तीस रुपया तक आराम से चल जाता है। जैसे आपको आपका जो कस्टमर हो जाता है, जो आपसे थोक ले रहा है, उसे आप जैसा डील करने सकते हैं उस आधार पे आपको मिलता है रेट थोक के हिसाब से। अगर आप बात करें इसका जो बाज़ार की मांग में, तो बाज़ार में भी इसका चालीस रुपया पर केजी के हिसाब से चल रहा है। और सबसे ख़ास बात तो ये होता है कि इसका जो शुरुआत में जो वज़न हो जाता है, जो इसका जो वज़न है वही इसका सबसे अच्छा मुनाफा देने का कारण बन जाता है। तो किसान भाइयों, बात करें दिसंबर की माह में आप आलू के खेती कैसे ले सकते हैं, कौन कौन से वैरायटी आते हैं और कैसे इसको पाला से, जो ठंडा का मौसम है किसान भाइयों, उसमें पाला बहुत ज़्यादा लगता है, पाला से आप कैसे बचा सकते हैं, कौन कौन से दवाई है, साथ ही कौन से आप देसी तरीका से आप आलू को पाला से बचा सकते हैं, इस तमाम चीज़ों के बारे में आज का इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करें आलू का खेती के लिए, तो आलू के खेती के लिए मिट्टी की बात करें तो सबसे पहले इसके लिए आपको बलुआई और दोमट मिट्टी आपको बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आपका खेत नदी का किनारे में है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, जो पूरा झाड़ी वाला जो खेत है पीछे साइड में, ये इसका साइड में पूरा नदी गुजर रहा है। तो नदी का क्या होता है कि जो बरसात होता है तो बरसात इसी नदी से होके हुए गुजर जाता है। तो उससे क्या होता है कि जो बालू रहता है, ऊपर का जो चिकनाई वाला बालू होता है, वो खेत में रुक जाता है। जैसे बारिश कम होता है, बरसात कम होता है, नदी का पानी नीचे जाता है, तो उस टाइम में खेत को अच्छी तरीक़ा से जुताई कर लेते हैं। जुताई करने के बाद इसमें आप गोबर की खाद डाल सकते हैं। शुरुआत करें खाद में तो गोबर की खाद डालें, उसके बाद आप इसमें रासायनिक खाद जैसे कि डीएपी हो गया, पोटास हो गया, यूरिया हो गया, तीनों को 10-10 केजी और जो डीएपी होता है इसको 15 केजी मिक्स करके आपको शुरुआत में जब गोबर डाल रहे हैं, आधा एकड़ के हिसाब से इसमें एक ट्रैक्टर पूरा ट्रॉली गोबर जाएगा, जैसे वीडियो में आप देख सकते हैं। और उसके बाद इसमें आप सारा खाद को शुरुआत में भी आप डाल सकते हैं, या फिर आप नाली बना रहे हैं, रोपाई कर रहे हैं नाली में, उस टाइम भी आप इसको खाद को हल्का हल्का भुरभुराते हुए चल जाते हैं, तो उससे भी आपको अच्छा होता है। तो उसके बाद बात करें किसान भाइयों इसका जो निराई गुड़ाई की, तो सबसे ज़रूरी हो जाता है इसका जो निराई गुड़ाई होता है। आप इसका आलू का हाइट देख सकते हैं, ये आलू अभी दो महीना का हो रहा है। आप इसका चालीस से पैंतालीस दिन, पचास दिन का ये आलू हो रहा है। इसका हाइट बहुत अधिक हो रहा है। तो हाइट इसका इसीलिए हो रहा है क्योंकि खाद अच्छा रहता है, अच्छा खाद मेंटेन रहता है। और इसका अभी हार्वेस्टिंग भी चल रहा है। पीछे साइड में कुछ कुछ जगह में अभी थोड़ा बहुत करके हार्वेस्टिंग चल रहा है। अभी मार्केट के हिसाब से मार्केट में अच्छा रेट चल रहा है, तो इसीलिए साइज़ मैटर नहीं करता है, रेट मैटर करता है किसान भाई। रेट मिल रहा है तो बस कोड़ाई कीजिए और फिर उतारिए मार्केट में। तो उसके बाद बात करें किसान भाइयों, इसका जो वैरायटी हो जाता है तो मार्केट में बहुत ज़्यादा वैरायटी है। जैसे लाल हो जाता है, लाल आलू हो जाता है और सफ़ेद आलू हो जाता है। तो कोशिश कीजिए आप अपना मार्केट को देख के। जैसे हमारे साइड में क्या होता है कि सफ़ेद और आलू और लाल मिक्स दोनों चलता है एक रेट में। अगर आप लाल भी लगा रहे हैं, सफ़ेद भी लगा रहे हैं तो आपको एक ही रेट मिलेगा। बहुत जगह में लाल का अलग, सफ़ेद का अलग रेट मिलता है, लेकिन हमारे साइड में वो सिस्टम नहीं है, सब जगह अलग अलग रहता है। इसीलिए हम लोग लाल और सफ़ेद को मिक्स करके लगाते हैं। लाल में आपका सुंदरी, कुफरी सुंदरी हो जाता है और लाल गुलाब करके आता है, वो वैरायटी हम लोग यूज करते हैं। तो लगाने के बाद पंद्रह से बीस दिन में इसका निराई गुड़ाई हो जाता है। पंद्रह से बीस दिन अगर छोटा साइज़ है, ठंडा के वजह से ग्रोथ कम होता है, तो एक महीना का टाइम लग जाता है। एक महीना के बाद इसका आप निराई गुड़ाई कीजिए। निराई गुड़ाई में आप फिर से खाद डालिए। अब निराई गुड़ाई में आप जैसे ले सकते हैं, यूरिया ले सकते हैं, यूरिया डीएपी आप मिक्स करके दस दस के जी करके लगाइए। पोटास आप शुरुआत में दिए तो आप ना दें, अगर फिर से आप देना चाह रहे हैं अच्छा ग्रोथ के लिए, आपका ज़मीन में कमी है तो आप पोटास के साथ जिंक भी डालिए। जिंक आप कोशिश कीजिए गोबर के साथ मिक्स करके डालिएगा तो अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। उसके बाद बात करें किसान भाइयों, इसका जो निराई गुड़ाई हो जाता है उसके बाद सिंचाई कर दे। सिंचाई करने के बाद तीन से चार सिंचाई आपको करना है, मतलब दस से बीस दिन में आपका आलू मार्केट में उतरने के लिए तैयार हो जाता है। तो किसान भाइयों बात करें इसका जो पाला लगने का, जब शुरुआत में आपको बताया थे कि इसका जो अब देसी तरीका है वो पाला लगने का शुरुआत में तो आप जैसे पराली हो जाता है, पुआल जैसे जलता है, पुआल का धान वाला जो पुआल होता है उसको आप इसमें ऊपर में जब छोटा साइज़ रहेगा आपका पौधा, आपका छोटा साइज़ में रहेगा, उस टाइम आपको पराली से पूरा कवर कर देना है, वो भी आपका पाला से बचाएगा। और दूसरा बात करें, जैसे कोई राख लकड़ी जलता है, खाना बनाने में बहुत जगह में लकड़ी और गोबर का यूज होता है, तो ऐसे में जो राख आता है, राख को भी आप आप निराई गुड़ाई के बाद इसका ऊपर में हल्का हल्का छिड़काव कर देते हैं तो जो पाला लगता है वो सड़क के नीचे चल जाएगा, आपका पौधा में नहीं लगेगा, तो आपका पौधा का जो जलने का जो समस्या है वो नहीं रहेगा। और दूसरा, आप रासायनिक दवाई में बहुत ज़्यादा मार्केट में आता है। अब देखिए मार्केट में हम लोग बताते हैं किसान भाइयों की ये दवाई आता है, तो आप उस दवाई को अपना क्षेत्र में खोजते हैं तो वो नहीं मिल पाता है। फिर आप कमेंट करते हैं कि जो आप दवाई बताए वो दवाई हमें नहीं मिल रहा है, तो ये इस जगह पर गड़बड़ हो जाता है। इसीलिए आप कोशिश करिए जो आपके क्षेत्र में उपलब्ध है। हमारे क्षेत्र में देखिए जो दुकानदार है जो ला के देता है कि पाला से बचाएगा, हम लेके आ जाते हैं। आप उसको ये नहीं बोलते कि ये दवाई ला दो वो दवाई ला दो, ऐसे में लाएगा नहीं, क्योंकि दवाई ज़्यादा रेट का आता नहीं है। बीस से पच्चीस रुपया की इतना बड़ा सा आता है एक लिक्विड टाइप में, जैसे पेट्रोल टूटी ऑयल जैसे डालते हैं उसका जो टूटी ऑयल आता है उसी टाइप में इसका भी आता है दवाई, इतना बड़ा पैकेट रहता है। उसको 40 लीटर का या 20 लीटर का या 15 लीटर का आप टैंकर में, हमारे साइड में तो 15 लीटर वाला जो मैनुअल यूज करते हैं हाथ से डालने के लिए, आप वीडियो में देख सकते हैं, ये वाला टैंकर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। और इसी से पाला लगाने के लिए जो भी समस्या है वो ख़त्म करते हैं। उसके बाद इसका जो उपज की बात करें किसान भाइयों, तो हमारा जो पीछे साइड में एक एकड़ का खेत है और ये जो खेत है ये आधा एकड़ का है। तो आधा एकड़ में किसान भाई हो जाता है उतना, क्या बताए, इसका कभी वजन करके ध्यान करके दिए नहीं है कि कितना होता है, क्योंकि साइज़ के ऊपर है, कुछ छोटा रहता है, बड़ा होता है, बड़ा साइज़ बिक जाता है, छोटा साइज़ बच जाता है, तो ये होते रहता है मार्केट में। तो उपज की बात करें तो आप एक बार लगाइए, देखिए कितना होता है और हमें कमेंट करके बताइए कि उपज क्या हो रहा है आपका। तो उम्मीद करते हैं किसान भाई इस वीडियो से आपको ज़रूर कुछ सीखने के लिए मिला, आलू की खेती के बारे में आपको कुछ सही जानकारी मिला। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। किसान भाई इस चैनल में आपको खेती से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी देते हैं, तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो से जरूर सीखने के लिए मिले। किसान भाई अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।